नेक्स्ट अपन एक और code convertor डिजाइन करते हैं, इसका रिवर्स करते हैं। पिछली क्लास में हमने क्या किया था, BCD को Excess- 3 में कन्वर्ट किया था। अब हम Excess- 3 को BCD में कन्वर्ट करेंगे। What is this? It is a combinational circuit. क्या आइडेंटिफाई करना है कि आप इसमें जो इनपुट दे रहे हैं उसका आउटपुट क्या होगा। तो इनपुट आपका Excess- 3 कोई कोड है, Excess- 3 code 4 bit का होगा। तो Excess- 3 की 4 बिट को हमने, it's a binary number ABCD हमने बिट को रिप्रेजेंट कर दिया है, जिसमें D is the least significant bit and A is the most significant bit. जब आप Excess- 3 की कोड को BCD में कन्वर्ट करोगे तो आउटपुट भी आपको 4 बिट का मिल रहा है। तो आउटपुट को हमने WXYZ कह दिया है और W जो है वो MSB bit है और Z जो है वो लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट है। Don't care condition आपको मार्क करनी होगी। So check with the table. Excess 3 में हमने इनपुट WXYZ और आउटपुट BCD ABCD में लिखे हुए हैं। जब आप Excess- 3 में 0 लिख रहे हैं तो 0 Excess- 3 में कुछ भी नहीं होता, तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका BCD क्या आएगा, don't care condition. Same way 1 इसमें कुछ होता है, नहीं होता, तो ये Excess- 3 में चूंकि हमारे को 1 नहीं है तो BCD में इसके करस्पॉन्डिंग क्या आ जाएंगे, don't care condition. Check same way 2 नहीं है तो इसके करस्पॉन्डिंग आएगा don't care condition. But as soon as you will write 3, because excess 3 BCD में 3 ऐड करके 3 मिलता था, तो यहाँ उसका BCD code क्या हो गया, 0 0 0। Then 4 में 1 मिलेगा तो यहाँ पे हो गया 0 1 सॉरी 0 0 0 1। ये आपके BCD के कोड हैं। BCD में हमने जो सिंबल्स लिए हैं ABCD लिए हैं, most least significant bit, most significant bit, और उसमें हमने लिया WXYZ। This is how we will complete the complete table. 5 के केस में 5 - 3 2 हो गया, तो ये आपका BCD code हो गया। 6 आपका रहेगा तो उसमें आ जाएगा 3, तो यहाँ पे आपका आ गया 3। 7, 7 - 3 is 4, तो यहाँ पे उसका इक्विवेलेंट BCD आ गया 4। नेक्स्ट 8, 8 - 3 is 5, तो यहाँ पे आ गया 0 1 0 1। Then 9, 9 - 3 is 6, तो यहाँ पे 6। नेक्स्ट आपका Excess- 3 में 10, 12 तक गया था कॉम्बिनेशन यदि आपको याद हो तो। 10 आप लिखेंगे 0 0 1 0, 10 में से -3 किया तो आ गया 7, तो यहाँ पे 0 1 1 1। Then 11, 1 0 1 1, जब आप 1 0 1 1 लिखोगे तो 11 - 8, 11 - 3 is 8 और बाइनरी में 8 आप लिखोगे इस तरह से। नेक्स्ट 12, 12 में आपका आ जाएगा 9 1 0 0 1, ठीक है। तो BCD होता है 0 to 9, 0 to 9 आपका जनरेट हो गया। अब 13 कुछ भी नहीं होगा तो आपका 13 14 15, मतलब ये चार कॉम्बिनेशन है जो 13 14 50। This excess 3 में भी इनका कुछ रेलिवेंस नहीं है, तो आपका इसके करस्पॉन्डिंग जो आपका मतलब Excess 3 में तो ये कोड्स फिर भी हो सकते हैं, लेकिन आप कर किस तरह हैं BCD से। BCD में आपकी केवल डिजिट होती है 0 to 9, तो these 3 are unutilized unutilized, तो आपका उसमें it stands for don't care condition. अब प्रोसेस क्या होती है, ये आपके इनपुट बिट्स हैं, ये आपके आउटपुट बिट्स हैं, राइट। इनपुट आपके WXYZ है, आउटपुट ABCD है। मतलब आप जो Circuit Design कर रहे हैं, जो code convertor, उसमें आप इनपुट क्या दे रहे हैं, WXYZ, 4 binary bits हैं और A bits जो है, ये कोड जो है Excess 3 कोड है और आउटपुट आपको मिल रहा है ABCD। आपको Circuit Design करना है जिसको आप कहेंगे excess 3 to BCD convertor, right. उसके लिए आपने इनपुट आइडेंटिफाई किए, इनपुट के पूरे कॉम्बिनेशंस लिखे, हर इनपुट के करस्पॉन्डिंग आपको आउटपुट क्या मिलने वाला वो लिख लिया। अब आपने क्या करना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा A is a function of W X Y Z, ठीक है। तो WXYZ में अब आप समेशन SOP form में लिख लेंगे ये कब कब 1 है। तो आप देखिए this is 1 for combination 4 4, then for 6 it is 1, for 8 it is 1, then for 10 and for 12। कितनी बार 1 आ रहा है देखो, 1 2 3 4 5, 5 1 के करस्पॉन्डिंग मिनटर्म कौन सी वो हमने नोट कर ली। और don't care condition will common for all the ABCD, तो don't care condition हम एक ही बार लिखते हैं WXYZ। Don't care conditions are present at 0 1 2 और 13 14 15, 0 1 2 13 14 15। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, ए के लिए जैसे आपने लिखा ऐसे आपको बी के लिए भी लिखना होगा। ये आपकी MSB bit है, A is the MSB, actually ये डी है not a, हमने लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट से शुरू किया है, so this is for D, LSB bit, right. Then C के लिए लिखिए तो C is a function of W X Y Z। C में 1 1 कब आ रहा है, किन किन मिनटर्म के लिए 1 है, so this is 5 5 6 5 6 and 10 9 10, यहाँ पे आ जाएगा 5 6 9 10। नेक्स्ट बी के लिए लिखिए, don't care condition लिखने की जरूरत नहीं है because वो सारे ही आउटपुट के लिए सेम है। B is again a function of W X Y Z। आप चेक करें किस किस मिनटर्म के लिए B 1 है, तो यहाँ पे देखिए 1 2 3 4, ये किसके करस्पॉन्डिंग है, 7 8 9 10, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 7 8 9 10 के लिए it is 1, 7 7 8 9 10, चार ही बार 1।
right. Then किसके लिए बचा? A के लिए बचा है। A is a function of W X Y Z, this is most significant bit. और इसमें 1 कब आ रहा है? When your excess 3 code is 11 and 12, this is summation of 11 12, don't care condition will remain the same. Next step क्या होता है, आपको इसके लिए के मैप बनाना है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट के लिए। लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट के लिए के मैप में hopefully by the time you will start, you people are become well versed with K map, I hope so. तो ये आपका किसके लिए है? It is for D, least significant bit. Least significant यहाँ पे आप क्या लेंगे? W X Y Z 0 0 0 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 1 0, right. 4 6 8 10 12, तो 0 1 2 3 4 5 6 7 पे नहीं है, 8, then 8 के बाद 9 10 11 and 12, right. Don't care condition आपकी कहाँ कहाँ है? Don't care condition है 0 पे, 1 पे, 2 पे, 13, 12, 13, 14, 15, राइट। बाकी जगह क्या आ जाएगा? 0 0 0 0। अब आप देखिए कि हमारा क्या बन रहा है, ऑक्लेट बन रहा है ना, ये 8 और ये 8। तो we'll treat these don't care condition as 1 and try to make the biggest square. तो 8 1 से कवर होके, और इसका एक्सप्रेशन क्या आएगा? D is equal to ऊपर के कॉलम से ही आपको मिलेगा, that is with the value of Z 0, तो D is equal to Z bar, right. अब आपको क्या करना है, जैसे आपने D के लिए बनाया ऐसे आपको C B A के लिए बनाया है, इसके नीचे ही हम इसका बना देते हैं। This for C, input W X Y Z थे, आप हर मिनटर्म के लिए स्क्वायर बना दिया, मिनटर्म के पूरे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस लेने का सीक्वेंस आपको पता है, केवल आपको कहाँ कहाँ वन प्लेस करना है ये एक्सप्रेशन चेक करना पड़ेगा। 5 6 9 10, सो 4 5 6 7 पे नहीं है, 8 9 10, राइट। और क्रॉस कहाँ कहाँ है? क्रॉस तो आपके सेम है, क्रॉस क्रॉस क्रॉस, रेस्ट 0, ठीक है। इस केस में भी आप देखो आपका एक 4 मिनटर्म ये कवर हो रही है और 4 मिनटर्म ये कवर हो रही है। इन दोनों के लिए आप एक्सप्रेशन लिख लें। ये एक्सप्रेशन किसका हमने लिया है? C का। तो C output is a function of W comma X comma Y comma Z, which is summation, reduced term for this is 0 1 and 1 0. This is nothing but y exclusive y bar z plus z y.
या आप XOR भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपको किसके लिए बनाना है, B के लिए बनाना है। नीचे ही मैं इसे बना देती हूँ, this is for B। क्या कौन कौन सी मिनटर्म इंक्लूड है, 7 8 9 10, 4 5 6 7 8 9 10, और क्रॉस कहाँ कहाँ है, 1 2 3 1 2 13 14 15 पे क्रॉस। अब आप कैसे करेंगे, यहाँ पे हमें दिख रहा है कि इन दो क्रॉस को 1 मानने से एक क्वाड मिल रहा है ये, और इस 1 को कवर करने के लिए हम इसे ले सकते हैं, इस 1 को कवर करने के लिए आप इससे और इससे भी ले सकते हैं या वैसे भी ले सकते हैं, it's your choice, आप कैसे ले रहे हैं, ठीक है। तो B के लिए हमारा बनेगा, टर्म लिखेंगे आप, सबसे पहले क्वाड के लिए लिख लीजिए। तो B का एक्सप्रेशन आपका क्या आ रहा है, V is the function of W X Y Z and which is summation of 1 0 0 0 में कांस्टेंट is x, तो this is x बार, और ऊपर से देखिए तो 0 0 0 1 y bar, x bar y bar is a term. Then इसके लिए लिखें यदि हम, तो इसके लिए आपको मिलेगा ऊपर से कॉलम से मिल रहा होगा, थर्ड कॉलम में वाई जेड, वाई जेड दोनों 1 है, और यहाँ से आपको मिल रहा है एक्स, तो ये आ गया। और दोनों कॉर्नर्स में फिर आपकी तीन वेरिएबल की बनेगी, तो this is W X bar, और ऊपर कॉलम आ रहा है this and this, तो इसमें कांस्टेंट है जेड, जेड is 0, तो जेड, राइट। चौथा के मैप आप बनाएंगे ए के लिए, जिसमें केवल दो मिड टर्म आ रहे हैं 11 12। तो फोर्थ के map space left here is 2, first for D, this is second for C, and then this is for third for B. B का expression हमने ये लिखा, and this is fourth for output A. W X Y Z 0 0 0 1 1 0 1 1 1. Values केवल मिन टर्म 11 और 12 इंक्लूड है, तो मिन टर्म 8 9 10 11 और 12। क्रॉस रख लीजिए 1 2 3, that is not this 0 1 2 and 13 14 15, rest is 0 0 0।
बनाइए आप, एक बनेगा आपका ये और एक बनेगा। टर्म लिख लीजिए, टर्म आ जाएंगी। किसके लिए टर्म लिख रहा है? ए के लिए। ए का फंक्शन है W X Y Z का, और रिड्यूस्ड एक्सप्रेशन मिला हमें डब्ल्यू एक्स प्लस ऊपर से आपको मिला वाई जेड और हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मिला W. This is constant is W, right. आपको चारों एक्सप्रेशन मिल गए, ए का, बी का, सी का, डी का। सर्किट बनाना होगा। So now will draw the logic circuit for the same. Expression क्या क्या है, we will write it down first. D के लिए आपका एक्सप्रेशन आया, सबसे पहले हमने डी का बनाया था, डी का एक्सप्रेशन था z बार। Then सी का एक्सप्रेशन, सी का एक्सप्रेशन आपका आया y bar z, this is y bar z plus y z, y z, okay. B का एक्सप्रेशन अपना आया, बी का एक्सप्रेशन है x bar y bar plus y z plus कितने, एक क्वाड था, एक टू का था और ये टू का था। ये टू नहीं, ये फोर का लेना चाहिए था क्योंकि ये don't care condition है। चार का जब हम लेंगे तो टर्म आ जाएगी अपनी, क्योंकि don't care condition को we can treat as one, तो ये टर्म आ जाएगी आपकी x bar z bar, x bar z bar. There was a little correction, right. A आपका जो है, ए के लिए अपना एक्सप्रेशन आ रहा था डब्ल्यू एक्स और ऑपरेशन डब्ल्यू वाई जेड, राइट। अब इसमें जेड बार भी है, वाई बार भी है, एक्स बार भी है, डब्ल्यू बार बस नहीं है। और आपको इसको डिराइव करने के लिए, सर्किट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, it's always better कि आपको इनपुट कौन कौन से हैं। एक इनपुट आपका है डब्ल्यू, इनपुट आपकी मोस्ट सिग्निफिकेंट में डब्ल्यू थी, दूसरा इनपुट आप ले रहे थे एक्स, तीसरा इनपुट वाई और चौथा input Z. Z bar, for the clarity it's a good thing ना कि आप वहीं इन्वर्टेड उसका ले लें। हमें वाई बार की भी ज़रूरत है और हमें एक्स बार की भी ज़रूरत है, तो इन्वर्टेड। मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है आपकी ए। ए के लिए सर्किट बनाइए, और गेट है, बैक रिवर्स प्रोपेगेशन नहीं करते, और गेट है, और गेट का आउटपुट ए और इसके इनपुट आ रहे हैं एक डब्ल्यू एक्स और दूसरा इनपुट आ रहा है W Y Z, right. W X मतलब डब्ल्यू और एक्स। एक एंड गेट ले लीजिए, एंड गेट में हम टैपिंग कर दें, इस एंड गेट को लाओ, इसका एक इनपुट है डब्ल्यू, दूसरा एंड गेट एक्स, तो this will W x. और एक और एंड गेट ले लीजिए, इस एंड गेट के दो नहीं तीन इनपुट हैं, डब्ल्यू है, W, then Y, Y यहाँ से ले लीजिए और Z यहाँ। तो इन दोनों का जब और करेंगे तो आपको आउटपुट बिट A मिल जाएगी। दूसरा है B, B भी एक और गेट का आउटपुट है। और गेट में तीन इनपुट है, 1 2 3। एक इनपुट है एक्स बार वाई बार, एक एंड गेट ले लीजिए, इस एंड गेट का जो आउटपुट है यहाँ जा रहा है। दूसरा एंड गेट ले लीजिए, इसका इनपुट रहेगा एक्स बार जेड बार, और तीसरा एंड गेट के तीन इनपुट। ठीक है, will start with X bar. X bar वाला पॉइंट कहाँ से जाएगा? इस लाइन से जाएगा, एक्स बार। एक्स को हमने इन्वर्टर से एक्स बार किया। दूसरा इनपुट है वाई बार, तो यहाँ से, तो यह आउटपुट आपको मिल गया एक्स बार वाई बार। दूसरा आउटपुट है X bar Z bar. X bar वाला तो इसी टर्मिनल से आएगा और जेड बार यहाँ से जाएगा। तो इसका आउटपुट हो गया आपका एक्स बार जेड बार, और इसका इनपुट है X Y Z. X is this, X, Y is this and Z is X Y Z, will get B. Then आपको C चाहिए, C के लिए भी XOR gate है, not XOR, वैसे वो XOR gate की टर्म बन रही है, बट हमारे पास हमने एंड और नॉट से इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो ये C हो गया। C का इनपुट आ रहा है और गेट से, और गेट का एक इनपुट है एक एंड गेट से, दूसरा इनपुट है दूसरे एंड गेट से। इस एंड गेट में जा रहा है वाई बार, इसमें जा रहा है वाई और जेड बार, तो ये हो गया वाई जेड बार, और इसमें जाएगा वाई बार और वाई बार और जेड, तो इसका इनपुट हो गया वाई बार जेड, तो ये आपका आउटपुट आ गया। थर्ड है जेड बार, तो सीधे जेड बार जो है it will forming D. This is A B C D. तो जो हमने ब्लॉक डायग्राम बनाया हुआ था उसमें आपके आउटपुट ABCD थे और इनपुट थे W X Y Z। ये बीच का आपका लॉजिक सर्किट है और ये सर्किट जो है ये code convertor का काम करेगा। आप अपना इनपुट Excess- 3 में देंगे और Excess- 3 में जब आप इनपुट देंगे तो वो उसका इक्विवेलेंट BCD generate कर लेता है। How to verify, you can take an example. एक वैल्यू ले लें, एक वैल्यू ले लें, let assume हम वो वैल्यू ले लेते हैं। आपकी वैल्यू है W X Y Z में आपने Excess- 3 में दिया 6, तो BCD में इसका इक्विवेलेंट कोड क्या जनरेट होना चाहिए? BCD में इसका कोड ABCD3 आना चाहिए। Excess 3 3 को 6 करता है, तो रिवर्स में आप 3 को 6 को 3 करोगे तो 0 बाइनरी में आप ऐसे लिखो, राइट। तो अब आप देखिए कि आपको A में क्या चाहिए, 0, B में चाहिए 0, C में चाहिए 1 और D में चाहिए 1। तो D में 1 आ रहा है कि नहीं? D is nothing but D bar, Z bar, तो आपका D में तो 1 आ गया। Y में क्या चाहिए, Y bar, Y Z bar और Y बार Z, तो आपका ये देखिए Y Z bar 1 मिल जाएगा, तो ये भी आपका 1 आ रहा है, ये भी आपका 1 आ रहा है। Let's check with W X W Y Z, दो और ऑपरेशन है तो इन दोनों में ही W include हो रहा है, W 0 है तो दोनों एंड टर्म 0 है तो इसका आउटपुट 0 हो जाएगा। और B भी चेक कर लीजिए, B भी आपको इस कॉम्बिनेशन में 0 मिलना चाहिए, एक टर्म में एक्स बार वाई बार दोनों 0 0 हो जाएंगी तो ये आउटपुट हो गया 0। एक्स जेड बार एक भी इनपुट 0 है तो ये भी 0, और एक्स वाई जेड इसमें एक्स वाई जेड में जेड 0 है तो ये भी 0, तो आउटपुट 0। तो आप देखिए इस सर्किट से आप कोई भी एक input combination you can verify with by taking 3 more combinations कि circuit is working और not. If the entire process is correct, आपका रिड्यूस टर्म सही निकला है, गेट आपने सही से लगाए हुए हैं, तो आपको आउटपुट भी सही मिलेगा। So this is another converter. Reverse किया हमने, पिछले सेशन में हमने क्या किया था BCD से Excess 3, आज के सेशन में हमने क्या किया Excess 3 से BCD। तो but the process was the same.